दिल्ली में एक ज्वेलरी शोरूम में 25 करोड़ की चोरी का मामला सामने आया है। चोर चौथी मंजिल का ताला तोड़कर दुकान में घुसे, फिर स्ट्रांग रूम की दीवार काटी। दिल्ली पुलिस ने घटना का सीसीटीवी फुटेज मिलने का दावा किया है। शोरूम के मालिक संजीव जैन ने बताया है कि रविवार 24 सितंबर रात 8 बजे दुकान बंद करके वो गए थे। सोमवार को छुट्टी रहती है। मंगलवार 26 सितंबर की सुबह साढ़े दस बजे शोरूम खोला तो हर तरफ धूल थी। जांच के बाद पता चला कि शोरूम में रखे सभी गहने गायब रहे। सोने चांदी और हीरा समेत करीब 20 से 25 करोड़ के सामान की चोरी हुई है। 4 से 5 लाख रुपए कैश थे। शोरूम मालिक ने बताया है कि चोर शोरूम की चौथी मंजिल से छत का ताला तोड़कर वहां से नीचे आए। इसके बाद स्ट्रांग रूम की दीवार काटकर शॉप में दाखिल हुए। कटी हुई छत की वीडियो क्लिप भी सामने आई है, जिसमें देखा जा सकता है कि चोर छोटी सी जगह काटकर दुकान में घुसे। हालांकि इस घटना का अब तक कोई भी सीसीटीवी फुटेज यानी कि वारदात का सीसीटीवी फुटेज सामने नहीं आया है, जिसमें चोरों की पहचान हो सके। पुलिस सूत्रों के मुताबिक चोरी की इतनी बड़ी घटना को प्लानिंग के तहत अंजाम दिया गया है। अपराधियों को दुकान और गहनों के बारे में पहले से जानकारी होगी, तभी इतनी प्लानिंग के साथ वारदात को अंजाम दिया गया।